अब ऐसी नवरात्रि मनाओ। भारत एक पवित्र भूमि है। मनुष्य और देवी देवताओं की यह कर्म भूमि है, चरित्र भूमि है और स्वयं परमात्मा की अवतरण भूमि है। भारत में अनेक त्योहार मनाए जाते हैं, जिससे मनुष्य की जीवन में नया, एक नया उमंग, उत्साह और नई प्रेरणा मिलती है। हर त्योहार में कोई न कोई आध्यात्मिक रहस्य समाया हुआ होता है, इसलिए भारत भूमि का गायन महान है। भारत भूमि को सभी में एक महान तीर्थ स्थान माना जाता है। सभी त्योहारों को आपस में एक गहरा संबंध है। कलयुग के घोर अंधकार में स्वयं परमात्मा परमपिता इस धरती पर सभी को पावन बनाने के लिए आते हैं। अपना यह दिव्य कार्य करने के लिए ज्ञान का कलश माताओं कन्याओं को स्वर्ग का द्वार कहा जाता है। विद्या की देवी, धन की देवी सरस्वती, धन की देवी लक्ष्मी, शक्ति की देवी दुर्गा का गायन है, क्योंकि परमात्मा स्वयं माताओं कन्याओं को सम्मान देते हैं। नवरात्रि में भी देवियों का आह्वान करते हैं। जब सभी माताएं बहनें जागृत हो विश्व में ज्ञान देती है, तब रावण अर्थात मनोविकार खत्म हो जाते हैं। उसको ही दशहरा कहा जाता है। दशहरे के बाद अर्थात जब विकारों पर सभी जीत पा लेते हैं, तब खुशियों के दिन स्वर्ग के रूप में आते हैं, जिसका यादगार पवित्र दीपावली रूप में मनाई जाती है। इस तरह हर एक त्यौहार का आपस में एक दूसरे से संबंध है। प्रस्तुत लेख में नवरात्रि का आध्यात्मिक रहस्य तथा नवरात्रि कैसी मनाई जाए उसका स्पष्ट किया गया है। उसको सही से स्पष्ट किया गया है। नव माना परिवर्तन करने वाला, प्रगति करने वाला व नया करने वाला। रात्रि माना ही दुख, अशांति, अंधकार, भ्रष्टाचार आदि। वास्तव में नवरात्रि मनाना, वास्तव में नवरात्रि मनाना अर्थात इस अंधकार दुखमय दुनिया में अपने जीवन में कुछ नवीनता, प्रगति तथा परिवर्तन करना। इसलिए नवरात्रों में, नवरात्रों के दिनों में जागरण करते हैं, देवियों का आह्वान करते हैं, जिससे परमात्मा प्रसन्न हो जाए, जीवन का अंधकार मिट जाए। लेकिन सोचने की बात है कि हमने आज तक कितनी नवरात्रियां मनाई होगी, तब भी उन्नति के बजाय जीवन में तथा विश्व में अंधकार तो और ही बढ़ता जा रहा है। दुर्गा की पूजा करते हुए और ही दुर्गुणों में फंसते जा रहे हैं। संतोषी देवी की पूजा करते हुए भी जीवन में असंतोष नजर आता है। इन सब का कारण केवल एक ही है कि इन त्योहारों के पीछे जो राज छिपा है उनको हम नहीं जानते। त्योहार के रहस्य को जीवन में धारण नहीं किया जाता, इसलिए कहते हैं मुख में राम राम बगल में देवियों की पूजा, देवियों का आवाहन तो आदरपूर्वक नियम प्रमाण करते हैं, लेकिन व्यावहारिक रीति से जो भी माताएं बहनें के रूप में नहीं देखते, बल्कि माताओं बहनों को केवल विषय भोग की दृष्टि से देखते हैं, माताओं बहनों की लाज लूटते हैं, उन्हों को देखते ही दृष्टि वृत्ति चंचल करते हैं। अगर ऐसा अगर हम करते रहेंगे और उन्हें सम्मान नहीं देंगे तो चाहे अनगिनत बार भी नवरात्रि मनाएंगे, देवियों का आवाहन करेंगे, कोई भी देवी नहीं आएगी जीवन में और विश्व में अंधकार, दुख, अशांति बढ़ती जाएगी। इसलिए सर्वप्रथम हमें माताओं बहनों को पवित्र दृष्टि से देखना जरूरी है, तब ही हमारे अंदर जो दुर्गुण है, असंतोष है, अंधकार है, वो मिट जाएगा। यही है सच्ची नवरात्रि। स्वयं परमपिता परमात्मा विश्व को पावन बनाने के कार्य अर्थ माताओं बहनों का सहयोग लेते हैं, ज्ञान का कलश माताओं को देते हैं, इसलिए वंदे मातरम गाया जाता है। माताओं कन्याओं द्वारा सभी विकारों का संहार होता है। नारी द्वारा परमात्मा शिव को विद्या देते हैं, नारी द्वारा परमात्मा विश्व को विद्या देते हैं, ज्ञान देते हैं, इसलिए विद्या की देवी जगदम्बा सरस्वती मानी जाती है। ज्ञान द्वारा मनोविकारों का संहार किया जाता है, दुर्गुणों को निकाला जाता है, इसलिए दुर्गा माता का गायन है। अब वही समय है जबकि हर मानव विकारों के, दुर्गुणों के दलदल में फंसा है। नवरात्रि का त्यौहार ऐसे नारियों का फिर से आवाहन कर दुर्गुणों को तथा विकारों को निकालने का यादगार पर्व है। नवरात्रि मनाना माना ही क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इन विकारों पर जीत पाना, इसलिए दुर्गा का आवाहन बोलते वाहन सिंह दिखाते हैं। पांच विकार तथा कर्मेंद्रियों द्वारा जीत का यह प्रतीक है। जब परमात्मा को निरंतर याद करते हैं तब ही विकारों पर जीत पाते हैं, इसलिए दुर्गा को शिव शक्ति कहा जाता है। हाथ में माला भी दिखाते हैं दिखाते हैं। माला परमात्मा के याद का प्रतीक है। जब परमात्मा को याद करेंगे तो जीवन में समाना बोलते सामना करने की शक्ति, निर्णय करने की शक्ति, परखने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, सहयोग की शक्ति को सार में लाने की तथा अष्ट शक्तियाँ जीवन में आती है, इसलिए दुर्गा को अष्ट भुजा दिखाते हैं। हाथ में बाण दिखाते हैं, जो कि ज्ञान रूपी बाण मुख द्वारा चलाकर विकारों को संहार किया, तब यह प्रतीक है। इस तरह अब केवल दुर्गा का आवाहन नहीं करना है, दुर्गा समान बनकर अपने अंदर के दुर्गुणों को खत्म करना है, संहार करना है। यह संहार करना ही दुर्गा देवी का आवाहन करना है। सरस्वती परमात्मा ने जो ज्ञान दिया उनका सिमरन कर और उसे धारण कर स्वयं को तथा दूसरों को भी भरपूर करना है। सरस्वती का आवाहन करना है। तीसरा है शीतल, शीतला। अपने शांत स्वभाव से दूसरों को भी शांति का सर बोलते शीतलता का अनुभव कराना ही शीतल बोलते शीतला देवी का आवाहन करना है। देवियों की पूजा, देवियों का आवाहन। गायत्री देवी सभी को परमात्मा की सुनाई हुई सच्ची गीता सुनाना तथा उसे स्वयं में धारण कर करना ही गायत्री का आवाहन करना है। काली अपने अंदर के जो विकार स्वभाव संस्कार हैं उस दृढ़ प्रतिज्ञ उसे दृढ़ प्रतिज्ञा करके एक एक धक से उससे मुक्ति पाना और मैं पन का त्याग करना ही काली का वाहन करना है। संतोषी कोई भी परिस्थितियों में सदा संतुष्ट रहना, तब सभी को संतुष्ट करना ही संतोषी देवी का आवाहन करना है। वैष्णवी कोई भी परिस्थिति में सदा संतुष्ट रहना तथा सभी को संतुष्ट करना ही संतोषी देवी का आवाहन करना है। वैष्णो वैष्णवी मा, बोलते मायावी विषय विकारों से सदा दूर रहना तथा दूसरों के को भी विषय विकारों से मुक्त करना ही वैष्णो देवी का वाहन करना है। उमा दुखमय परिस्थिति में भी सदा उमंग उत्साह में रहना, सभी को उमंग उत्साह देना ही उमा देवी का आवाहन करना है। मीनाक्षी सभी को परमात्मा का दिया हुआ ज्ञान देकर सभी का तीसरा नेत्र खोलकर तथा जीवन में आध्यात्मिक क्रांति लाना ही मीनाक्षी देवी का आवाहन करना है। महालक्ष्मी जीवन में महान महान लक्षण धारण करना ही महालक्ष्मी का आवाहन करना है। इसके साथ ही विश्व परिवर्तन की तथा की सेवा स्व परिवर्तन के साथ करना, पवित्रता धारण करना ही मुकुट तथा छत्र का प्रतीक है। अपना जीवन कमल पुष्प समान न्यारा प्यारा बनाना, स्वयं का दर्शन करना तथा स्वयं के अंदर की कमजोरियों को देख उसे निकालना और मुख द्वारा ज्ञान सुनाना, यह सब कमल सुदर्शन चक्र शंख का हाथ में दिखाते हैं। इस तरह से नौ देवियों के आध्यात्मिक रहस्य को धारण करना ही नवरात्रि मनाना है। इस कलयुग के घोर अंधकार में, अंधकार को वर्तमान समय स्वयं परमात्मा माताओं कन्या द्वारा सभी को ज्ञान देकर फिर से स्वर्ग की स्थापना कर रहे हैं। इसलिए अब हमें परमात्मा द्वारा दिए गए इस ज्ञान की धारणा करके अपने अंदर जो भी विकार हैं, अवगुण हैं, उसे ख़त्म करना है। जिस रूप में चाहिए उस रूप में आवाहन करें। अब जल्दी ही विकारों का संहार करना है, क्योंकि अब समय बहुत कम है।